हेलो फ्रेंड्स, यदि एंडोमेट्रियोसिस के चलते आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और बर्डन फील हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा आप लो फील कर रही हैं, डिप्रेशन फील कर रही हैं, तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको एंडोमेट्रियोसिस और Mental Health के बारे में बात करने जा रही हूँ कि बिल्कुल उदास ना होइए, बिल्कुल घबराइए नहीं। यदि एंडोमेट्रियोसिस है तो इतना उदास होने की ज़रूरत नहीं है कि आप, आप कुछ सोच ही नहीं पा रही हैं। अपना ध्यान यदि आप रखेंगी, पॉजिटिव थिंकिंग रखेंगी, तो डेफिनेटली हर बीमारी से लड़ा जा सकता है। एंडोमेट्रियोसिस भी कुछ ऐसी ही बीमारी है, लॉन्ग टर्म बीमारी है, परमानेंट सी बीमारी है, जल्दी से ठीक नहीं होती है, लेकिन हताश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी इस पूरी सीरीज में हमने आपको बताया है कि एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, क्या लक्षण है, क्या इलाज है। तो बहुत सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं अभी तक, और अब हम बात कर रहे हैं कि एंडोमेट्रियोसिस के लेकर इसको एक हेल्थ इशू तो है डेफिनेटली, लेकिन इसे Mental Health का इशू ना बनाइए, क्योंकि बीमारियां तो सबको होती हैं, किसी को लाइलाज बीमारियां भी होती है, किसी को कैंसर भी हो जाता है, किसी की और लकवा भी आ जाता है, तो ऐसी बहुत सी बीमारियां होती हैं जो लॉन्ग टर्म होती है, लेकिन इंसान हमेशा से बीमारियों से लड़कर जीतता आया है, तो हमें एंडोमेट्रियोसिस से भी लड़कर ही जीतना पड़ेगा। यदि आपको एंडोमेट्रियोसिस है तो आप डॉक्टर की प्रॉपर सलाह लीजिए, उसका इलाज करवाइए। इलाज संभव है, ऐसा नहीं है कि एंडोमेट्रियोसिस का इलाज संभव नहीं है। गोलियां हैं, इंजेक्शन्स हैं, दवाइयां हैं, सर्जरी है। सर्जरी भी यदि करवानी पड़ती है तो उसके लिए घबराएं नहीं, डरे नहीं। सारी सर्जरीज आजकल दूरबीन से संभव है। अभी इससे पहले एक वीडियो हमने बनाया कि एंडोमेट्रियोसिस की सर्जरी कैसे होती है, क्या ध्यान रखना होता है, कैसे उसके प्रिकॉशंस हैं। तो जितने भी दूरबीन से सर्जरीज होती हैं वो बहुत पेन फ्री सर्जरी होती है, आपको पता नहीं चलता है, बाद में परहेज़ नहीं होता है और आप पेन फ्री लाइफ को एंजॉय कर सकती हैं। इसलिए जनरली सर्जरी से ही एंडोमेट्रियोसिस में आराम पड़ता है। तो आप जब सर्जरी करवा लेती हैं तो आप पेन फ्री हद, काफ़ी हद तक पेन फ्री हो जाती हैं। लेकिन फिर भी यदि आपको और कोई तकलीफ़ रहती है तो आप मेंटली इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर कर उससे भी लड़ सकती हैं। आप योगा कर सकती हैं, आप मेडिटेशन कर सकती हैं, कई सारे एंडोमेट्रियोसिस सपोर्ट ग्रुप हैं, आप उनको ज्वाइन कर सकती हैं, जिससे कि आप जब सेम लोगों से बात करती हैं जो कि आपके जैसी स्थिति से गुजर रहे हैं, तो हो सकता है कि आपको मेंटली सपोर्ट मिले। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने डॉक्टर के टच में बने रहिए, क्योंकि डॉक्टर आपको हमेशा सही सलाह देती हैं आपकी बीमारी से रिलेटेड और उसके इलाज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक सलाह देती हैं। तो जो भी डॉक्टर आपको सलाह देती हैं उसको ज़रूर फॉलो कीजिए और अपने डॉक्टर में विश्वास बनाए रखिए, क्योंकि डॉक्टर ही एक ऐसा इंसान है जो आपकी बीमारी को समझ सकता है, उसका इलाज बता सकता है और आपको मेंटली स्ट्रांग बना सकता है।
और उसके साथ ही साथ आपका विश्वास इस चीज़ को मजबूत बनाता है कि आप इस बीमारी से लड़ सकती हैं। तो आप अपने आप में विश्वास रखिए, डॉक्टर में विश्वास रखिए और इलाज में विश्वास रखिए। सब चीज़ें संभव हैं, लेकिन यदि आप विश्वास ही ख़त्म कर देते हैं तो डेफिनेटली आगे इलाज भी ख़त्म हो जाता है। तो होपलेस ना होइए, अपने आप का खाने पीने का ध्यान रखिए, अपने आप की इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग बनाए रखिए और दवाइयाँ आप टाइम पर लेते रहिए। पानी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जो डिटॉक्सिफिकेशन करती है। तीन से चार लीटर दिन भर में आप पानी पीजिए। एंटीऑक्सीडेंट वाले फूड होते हैं जिसमें ड्राई फ्रूट्स आते हैं, आंवला है, गूसबेरी है, अमरूद है, बनाना है, ये सारी चीज़ें आप ले सकती हैं। मिक्स एंड मैच करके फ्रूट्स हैं, सूप्स हैं, सब्जियां हैं, आप खाइए और अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाइए। और डेली बेसिस पर मॉर्निंग वॉक पर जाइए, योगा कीजिए, मेडिटेशन कीजिए और अपने काम में परफेक्ट बनिए ताकि आप इस चीज़ को बिल्कुल Mental Health इशू ना बना पाएँ और आपके पास इतना समय ही ना हो कि आप किसी चीज़ के लिए डिप्रेशन में जाएं। और अपना ध्यान रखिए। और फिर भी कहीं भी किसी भी पॉइंट पर आपको लगता है कि आपको हेल्प की ज़रूरत है तो डॉक्टर के रूप में आपके फ्रेंड्स हमेशा अवेलेबल हैं और अपनी प्रॉब्लम को डॉक्टर से खुलकर डिस्कस कीजिए। हर तरीके के डॉक्टर्स अवेलेबल हैं। एंडोमेट्रियोसिस के लिए आप गायनिक के पास जा सकती हैं और Mental Health इशू आपको लगता है तो आप साइकोलॉजिस्ट से मिल सकती हैं। इस चीज़ को भी हेल्थ इशू ना बनाएं कि मैं साइकोलॉजिस्ट के पास नहीं जाऊं या लोग क्या कहेंगे या लोग क्या सोचेंगे, ऐसा बिल्कुल ना करिए। आप अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है और अपना ध्यान रखना आप ही की जिम्मेदारी है, किसी और की नहीं है। हम हमेशा अवेलेबल हैं। यदि आपको लगता है कि आप हमसे बात कर सकती हैं तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में लिख के आप हमसे बात कर सकती हैं। हमेशा आपके दोस्त के रूप में हमेशा अवेलेबल हैं। Thank you.